गाइस iPhone 12 Pro Apple ने 2020 में लॉन्च किया था। ये काफ़ी प्रीमियम फ़ोन है। यहाँ पे एप्पल ने पहली बार अपने आईफोन 12 और iPhone 12 Pro में फ्लैट क्रोम आपको यहाँ पे दी थी, जो कि काफ़ी प्रीमियम लगती है। इससे पहले आपको यहाँ पे राउंड शेप में देखने को मिल जाती थी इसकी क्रोम, लेकिन एप्पल ने यहाँ पे 12 प्रो में काफ़ी अच्छा जो है डिज़ाइन निकाला है। पहले के आईफोन की जैसा आईफोन 4 आता था यहाँ पे, वैसे ही एप्पल ने यहाँ पे इसकी साइड्स जो हैं इसे फ्लैट कर दिया है। इसमें आपको ट्रिपल कैमरा लेंस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है आपके iPhone 12 Pro में। एक यहाँ पे लिडार सेंसर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एप्पल ने अपने iPhone 12 Pro में लॉन्च किया था पहली बार। गाइज़ इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि 2023 में हमें iPhone 12 Pro के लिए जाना चाहिए या नहीं, क्या-क्या इसके बेनिफिट्स हैं और ये फ़ोन एक्चुअली में चलने में कैसा है। और मैंने यहाँ पे इसे दो साल से मैं इसे कंटिन्यू यूज़ कर रहा हूँ, ये मेरी प्राइमरी डिवाइस है, तो इसका सारा आपको डिटेल में रिव्यू देंगे, क्या-क्या इसमें आपके प्लस पॉइंट देखने को मिल जाते हैं और क्या-क्या इसमें निगेटिव चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, सारी चीज़ों की डिटेल में बात करेंगे। हेलो गाइज़, मेरा नाम जुनैद है, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको ये स्टेनलेस स्टील क्रोम में देखने को मिल जाता है। साइड्स में देखेंगे तो आपको राइट साइड में एक पावर बटन देखने को मिल जाएगा और नीचे आपको यहाँ पे एम एम वेव का एंटीना देखने को मिल जाएगा। मेरा ये यू एस ए वर्जन है, इसलिए आपको यहाँ पे एम एम वेव का एंटीना देखने को मिल जाता है। इस साइड में आप टिल्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको एक साइलेंट स्विच देखने को मिल जाएगा, जिसको टॉगल करके आप जो है साइलेंट और रिंग के मोड में ला सकते हैं। यहाँ पे आपको वॉल्यूम रॉकर कीज़ दो देखने को मिल जाएंगी। नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे सिम स्लॉट देखने को मिल जाएगी। बैक साइड में देखते हैं तो आपको यहाँ पे एक ग्लास देखने को मिल जाएगा, जो कि फ्रोस्टेड ग्लास में आता है। यहाँ पे आपको रफ फिनिश देखने को मिल जाएगी, मैट टाइप का आपको यहाँ पे ग्लास देखने को मिल जाएगा, जो कि एप्पल का काफ़ी प्रीमियम ग्लास है। ये काफ़ी अच्छा आपको इसका टेक्सचर लगता है देखने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रिपल कैमरे का लेंस आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे एक लिडार सेंसर आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। एप्पल ने इस लिडार सेंसर को पहली बार अपने iPhone 12 Pro में इंट्रोड्यूस किया था। इसकी हेल्प से आप ऑगमेंटेड रियलिटी में काफ़ी चीज़ें इंजॉय कर पाएंगे यहाँ पे एप्लीकेशंस के थ्रू। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको डुअल टोन एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाता है। आपको कैमरा बम्प यहाँ पे ग्लॉसी फिनिश में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी डस्ट पकड़ता है, इसलिए मैंने यहाँ पे ये स्किन लगा के रखी हुई है कैमरे बम्प में। गाइस ये बात करते हैं फ्रंट के बारे में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको 6.1 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी डिस्प्ले है एप्पल की। यहाँ पे आप सामने देख सकते हैं आपको फेस आईडी का सेटअप देखने को मिल जाता है और एक 12 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। गाइस आपको iPhone 12 Pro में 800 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी, जो कि आपकी पीक ब्राइटनेस 1200 निट्स तक पहुंच जाती है। अगर आप इसमें कोई ज़्यादा ब्राइटनेस वाली वीडियो या फिर एच डी कंटेंट व्यू करते हैं तो यहाँ पे आपको 1200 निट्स तक की ब्राइटनेस आपके डिस्प्ले में देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। ये काफ़ी ब्राइट है जैसा कि आप देख सकते हैं। गाइस डिज़ाइन के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको स्टेनलेस स्टील का फ्रेम देखने को मिल जाता है, जो कि एल्यूमिनियम फ्रेम के अकॉर्डिंग काफ़ी प्रीमियम आपको देखने को मिलता है। लेकिन इसका कुछ ड्रॉबैक्स भी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको आप विदाउट कवर होल्ड करते हैं तो काफ़ी आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट्स और स्मजेस देखने को मिल जाते हैं।
ये जल्दी यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा फिंगरप्रिंट्स को अट्रैक्ट करता है, जिससे आपका आईफोन थोड़ा ख़राब दिखता है। लेकिन इसी स्टेनलेस स्टील क्रोम के होने की वजह से ये आईफोन काफ़ी प्रीमियम दिखता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, स्टेनलेस स्टील बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम दिखती है आपके आईफोन में। गाइस iPhone 12 Pro में आपको डिस्प्ले में सिरेमिक शील्ड की कोटिंग देखने को मिल जाएगी, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाती है आपके आईफोन की डिस्प्ले को। इससे आपके आईफोन में जल्दी क्रैक और जो है स्क्रैचेस नहीं पड़ पाएंगे। ये काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पे काफ़ी अच्छी प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाती है आपके iPhone 12 Pro में। गाइस अभी बात कर रहे हैं डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे आपको एक ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसके कलर आपको बहुत ही प्रीमियम देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एक वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके कलर कितने ब्राइट हैं और कितने शानदार आपको यहाँ पे शार्प डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी अच्छे आपको कलर्स देखने को मिल जाएंगे इस आईफोन में। काफ़ी प्रीमियम डिस्प्ले एप्पल ने यहाँ पे यूज़ की है, जो कि आपको एच डी आर कंटेंट देखने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आपको प्रोवाइड करेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है इस प्राइस रेंज में। डिस्प्ले की क्वालिटी आप देख सकते हैं यहाँ पे इस वीडियो में कितनी शानदार आपको देखने को मिल रही है इस आईफोन में। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी जो ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे एडजस्ट हो जाती है मोशन के हिसाब से, इसके कलर्स के हिसाब से। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने प्यारे कलर्स आपको इसमें दिख रहे हैं। ओलेड डिस्प्ले का यही एक फ़ायदा है कि आपको यहाँ पे एच डी कंटेंट कंज्यूम करने में काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। गाइस अभी बात करते हैं iPhone 12 Pro की बैटरी के बारे में। तो किसी भी आईफोन या फिर किसी भी फ़ोन में बैटरी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो आपको iPhone 12 Pro में अट्ठाईस सौ पंद्रह एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी। मेरा ये आईफोन तकरीबन दो से ढाई साल पुराना हो चुका है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये जो इसकी बैटरी हेल्थ है काफ़ी जो है कम हो चुकी है। मैंने जब इसे परचेज़ किया था तो हंड्रेड परसेंट थी, फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी 88% यहाँ पे बची है। लेकिन इसके बावजूद भी मुझे पूरा दिन ये आईफोन अच्छे से बैटरी बैकअप दे देता है। मैं यहाँ पे काफ़ी यूज़ करता हूँ इस iPhone 12 Pro का। ये मेरा प्राइमरी आईफोन है, इसी से मैं अपनी सारी वीडियोस क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे एडिट भी मैं अपने आईफोन में ही करता हूँ। इतना हैवी यूज़ होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है मेरा आईफोन, बहुत ही अच्छे से ये वर्क करता है। तो यहाँ पे अगर आप एक यूज्ड आईफोन लेने वाले हैं iPhone 12 Pro, तो आपको यहाँ पे 88 से 90, 95 या फिर 80 प्लस आपको बैटरी हेल्थ देखने को मिल जाएगी। क्योंकि यहाँ पे एप्पल ने इसे डिसकंटिन्यू कर दिया है तो आपको ये न्यू मिलना बहुत ही मुश्किल है। अगर आपको बॉक्स पैक मिल जाता है तो काफ़ी अच्छी बात है, वरना आपको यहाँ पे ये यूज्ड फ़ोन ही परचेज़ करना पड़ेगा अगर आप लेना चाहते हैं iPhone 12 Pro तो। दोस्तों ये बात करते हैं iPhone 12 Pro के कैमरे के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको रियर में ट्रिपल कैमरे लेंस का सेटअप देखने को मिल जाएगा, एक लीडार सेंसर आपको देखने को मिल जाता है और ऊपर आपको यहाँ पे एलईडी फ्लैश देखने को मिल जाएगा जो कि डुअल टोन में आता है। तो यहाँ पे तीनों कैमरे आपको 12 मेगापिक्सल के देखने को मिलेंगे। एक अल्ट्रा वाइड आपको देखने को मिल जाएगा और एक वाइड लेंस देखने को मिल जाएगा और दूसरा आपको टेलीफोटो लेंस आपको देखने को मिल जाता है आपके iPhone 12 Pro में। गाइज़ यहाँ पे मैंने कुछ वीडियोस और फ़ोटोज़ क्लिक करी है अपने आईफोन के मेन कैमरे से, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छी इसकी वीडियो क्वालिटी है। आप 4K at the rate sixty F P S में रिकॉर्ड कर सकते हैं कोई भी वीडियोस। यहाँ पे आप इसे कलर्स देख सकते हैं कितने अच्छे कलर्स आपको ये दे रहा है, ना ज़्यादा यहाँ पे आपको ब्राइट और ना ज़्यादा यहाँ पे डल आपको कलर देखने को मिलेंगे। जो परफेक्ट कलर एक होता है वो आपको ये कैमरा निकाल करके दे रहा है। यहाँ पे आप बोके इफेक्ट वगैरह देख सकते हैं कितना अच्छा आपको दे रहा है। और यहाँ पे आप इसकी स्टेबलाइजेशन भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से ये स्टेबलाइजेशन कर रहा है अपने कैमरे से। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने अच्छे से कलर को मैनेज कर रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बोके इफेक्ट तो अच्छी बात है। यहाँ पे आप इसकी डिटेल्स देख सकते हैं कितनी अच्छी डिटेल्स में आपको ये वीडियोस कैप्चर करके दे रहा है। यहाँ पे सारा जो सब्जेक्ट है आपका आप देख सकते हैं उसे कितनी अच्छे से ये मैनेज करता है और बैकग्राउंड आपका कितने अच्छे से ब्लर कर देता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी शानदार फ़ोटोज़ वीडियोज़ निकल के आ रही हैं। यहाँ पे फ़ोटोज़ की बात करें तो यहाँ पे इसे कलर्स और ब्राइटनेस देख सकते हैं आप। यहाँ पे कोई पोर्ट्रेट मोड में मैंने ये फ़ोटो नहीं क्लिक करी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नॉर्मल मोड में है और काफ़ी अच्छी यहाँ पे क्लैरिटी है। यहाँ पे फ्रंट फेसिंग कैमरे की बात करें तो आपको यहाँ पे 12 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिल जाता है, जिससे आप यहाँ पे भी 4K रेजोल्यूशन में वीडियो शूट कर सकते हैं। गाइस यहाँ पे कैमरे की बात करें तो आपको कैमरे में यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको काफ़ी स्टूडियो लाइट, नेचुरल लाइट ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। पैनोरमा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पे लाइव फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं और आपको आपके iPhone 12 Pro में नाइट मोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेता है जब भी आप डार्क जगह पर जाते हैं या फिर नाइट में फ़ोटोग्राफी करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे नाइट मोड के मोड में आ जाता है। यहाँ पे आप मैनुअली इसे टर्न ऑन या टर्न ऑफ नहीं कर सकते। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली आपका चालू हो जाता है जब भी आप डार्क सिचुएशन में होते हैं। तो यहाँ पे आपको अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप डायरेक्ट कैमरे से ही अल्ट्रा वाइड के मोड में जा सकते हैं। टू एक्स जूम का बटन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छे कैमरे हैं आईफोन के, जैसा कि आप लोग जानते होंगे। बात करते हैं फ्रंट कैमरे के बारे में तो यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट मोड देखने को मिल जाता है आपके फ्रंट कैमरे में भी, और यहाँ पे भी आपको जो है वीडियो के ऑप्शन में जाके दिखा देते हैं तो आपको यहाँ पे four K at the rate sixty F P S में आप यहाँ पे वीडियोस शूट कर सकते हैं। स्लो मोशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और टाइम लैप्स का भी आपको ऑप्शन आपके iPhone 12 Pro में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। गाइस यही बात करते हैं चार्जिंग के बारे में तो यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। I P sixty eight का डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप मैगसेफ की हेल्प से 15 वाट की फास्ट चार्जिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पहली बार एप्पल ने मैगसेफ की टेक्नोलॉजी दी है, जिसमें आपको यहाँ पे आपके आईफोन की बैक में एक मैगसेफ की रिंग देखने को मिल जाती है, जिससे आप मैग्नेटिकली अपने आईफोन को अटैच कर सकते हैं MagSafe CHARGER में। चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा MagSafe CHARGER है और यहाँ पे एप्पल ने इसके पीछे एक बैक पे मैग्नेट दे के रखा है, जिससे आप बहुत ही ईजिली यहाँ पे अटैच कर पाएंगे अपने आईफोन को और यहाँ पे चार्ज कर पाएंगे मैगसेफ के थ्रू। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मैगसेफ के थ्रू 15 वाट की चार्जिंग देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। आप 20 वाट का फास्ट अडाप्टर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको थर्टी मिनट में फिफ्टी परसेंट चार्ज करके दे देगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। गाइज़ अगर आप ये मैगसेफ लेना चाहते हैं या फिर इसका अमाउंट लेना चाहते हैं तो इसका भी डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों को लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं अमेज़ोन से। काफ़ी अच्छा ये एसेसरी है एप्पल का मैगसेफ है। यहाँ पे आपको आपके आईफोन 12 प्रो में मैगसेफ की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। यहाँ पे आप काफ़ी एसेसरीज़ यूज़ कर सकते हैं मैगसेफ वाली, और यहाँ पे मैगसेफ के थ्रू चार्जिंग कर सकते हैं। आपको सिंपली यहाँ पे अपने आईफोन को रख देना है और ये मैग्नेट के थ्रू होल्ड हो जाएगा और आपको काफ़ी प्यारा यहाँ पे एनिमेशन भी देखने को मिलेगा। गाइस अभी बात करते हैं इसकी स्पीड और प्रोसेसर के बारे में। तो आपको आईफोन 12 प्रो में ए फोर्टीन बायोनिक चिप देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी फास्ट बनाती है आपके आईफोन को। यहाँ पे गाइज आपको iOS 16 का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा और आने वाले दो तीन साल तक का भी आपको यहाँ पे iOS का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा आपके आईफोन 12 प्रो में। गाइज एप्पल ने अपने iPhone 12 Pro में यहाँ पे 5G का ऑप्शन दे के रखा हुआ है। आप यहाँ पे इसे बहुत ही ईजिली इनेबल कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे आप सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको मोबाइल डाटा पे चले जाना है। मोबाइल डाटा पे जाने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल डाटा ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पे आपको वॉइस एंड डाटा पे चले जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आप इसे 5G पे रख सकते हैं, 5G ऑटो पे भी रख सकते हैं और जो सब भी आपका प्लान है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप चूज़ कर सकते हैं। गाइज़ इस फ़ोन में आपको 5G देखने को मिल जाता है आईफोन 12 और iPhone 12 Pro में, आईफोन 12 मिनी में भी आपको देखने को मिल जाता है 5G का ऑप्शन। इसके पहले के जो भी डिवाइसेस हैं एप्पल की, जैसे कि आईफोन 11, 11 प्रो, इन सब में आपको 4G का सपोर्ट देखने को मिलता है। वहाँ पे आप ना ही जो है सॉफ्टवेयर के ज़रिए 5G इनेबल कर सकते हैं और ना जो है आपको वहाँ पे हार्डवेयर देखने को मिलेगा 5G। iPhone 12 Pro और आईफोन 12 से एप्पल ने यहाँ पे 5G इंट्रोड्यूस किया है। तो गाइज़ अगर आप एक 5G यूज़ करना चाहते हैं तो भी आप इस आईफोन के लिए जा सकते हैं। बहुत ही अच्छा आईफोन है ये। गाइज़ अभी बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में कि हमें 2023 में ये iPhone 12 Pro के लिए जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो गाइज़ आप बिल्कुल iPhone 12 Pro के लिए जा सकते हैं 2023 में भी। यहाँ पे आपको एक यूज्ड फ़ोन देखने को मिल जाएगा चौवालीस से पैंतालीस हज़ार में iPhone 12 Pro one twenty eight G B variant का। यहाँ पे एप्पल ने इसे डिसकंटिन्यू कर दिया, इसलिए आपको यहाँ पे ये न्यू सील पैक आपको देखने को नहीं मिलेगा। हो सकता है आपके जो स्टोर्स हैं उनमें ओल्ड स्टॉक पड़ा हो तो आपको मिल सकता है, बाकी यहाँ पे आप यूज्ड आईफोन परचेज़ कर सकते हैं। मेरा ये प्राइमरी आईफोन है, तकरीबन मैं इसे ढाई साल से यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे मुझे सारे इसके iOS अपडेट देखने को मिले हैं। यहाँ पे iOS 17 जो आने वाला है वो भी मुझे फ्यूचर में ही देखने को मिल जाएगा अपने iPhone 12 Pro में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे मुझे 5G का सपोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पे मैं अपने iPhone 12 Pro में 5G भी यूज़ कर सकता हूँ। दोस्तों ये थी एक छोटी सी video iPhone 12 Pro के बारे में कि 2023 में आपको ये आईफोन परचेज़ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और जो भी आपके डाउट्स हैं या क्वेरीज़ हैं iPhone 12 Pro से रिलेटेड आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं ज़्यादा से ज़्यादा इसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.